Jabalpur के गोरखपुर थाना क्षेत्र आदर्श नगर में व्यापारी के साथ हुई लाखों रुपए की लूट का पुलिस ने खुलासा करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जहां लूट का खुलासा करते हुए अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय अग्रवाल ने बताया कि 18 जनवरी को विनीत मरवाहा ने रिपोर्ट दर्ज करवाते हुए बताया था कि वह गुरंदी गल्ला मंडी में सोयाबीन और सरसों तेल का व्यापार संचालित करता है। 18 तारीख को जब वह अपनी दुकान बंद कर व्यापार की रकम चार लाख चालीस हजार रुपए चेक दस्तावेज बैग में रखकर अपने घर आदर्श नगर गौरीघाट के लिए निकला, तभी आदर्श पार्क के पास स्कूटी सवार दो नकाबपोश बदमाश उसके पास अचानक आए और आंखों में मिर्च पाउडर डालकर बैग लूट कर ले गए, जिसमें रुपए और दस्तावेज रखे हुए थे। वहीं फरियादी की रिपोर्ट दर्ज करते हुए अज्ञात आरोपियों की पतासाजी करते हुए कार्तिक बैन और प्रिंस यादव को हिरासत में लेते हुए पूछताछ की गई तो दोनों ने मिलकर लूट की घटना को अंजाम देना बताया। वहीं आरोपियों से एक लाख तेईस हजार रुपए व स्कूटी बरामद की गई है। बाकी रुपयों के संबंध में आरोपियों से पूछताछ की जा रही है।